एक बर्तन में लेना है besan, उसमें डाल देना है बारीक कटा हुआ प्याज, फ्रेश धनिया, हरी मिर्च, नमक, लाल मिर्च पाउडर, थोड़ा सा jeera, थोड़े से सूखे अनार के दाने, khas khas और थोड़ा सा तेल। अच्छे से मिला देना है। अब बिल्कुल थोड़ा सा पानी लेकर इस तरह से टाइट डो तैयार करना है। अब थोड़ा सा हिस्सा उठाकर उसे इस तरह से tikki की शेप देनी है और इसे करना है गरम तेल में डीप फ्राई। ये besan की tikki बनकर रेडी हो गई है। ये besan की tikki हम बना रहे हैं gravy में और gravy भी मैं बना रही हूँ sindhi स्टाइल में।
ये gravy बना रहे हैं। ये मैंने ले लिया प्रेशर कुकर, उसमें डाल दिया है दो चम्मच तेल। अब डाल दिया है jeera, दो प्याज को बारीक काट कर डाल दिया है। इस वक्त गैस की फ्लेम हाई है। प्याज को फुल ब्राउन करना है। ये प्याज पूरी तरह से ब्राउन हो गया है। अब इसमें डाल दिया मैंने डेढ़ ग्लास पानी। गैस की फ्लेम को कम नहीं करना है। इसमें डाल दिया मैंने टमाटर, हरी मिर्च। अब डाल दिया है नमक, हल्दी पाउडर, धनिया पाउडर और लाल मिर्च पाउडर। प्रेशर कुकर को ढक्कन लगा देना है।
प्रेशर कुकर में तीन विसल्स आने तक हाई फ्लेम पर रखना है।
ये प्रेशर कुकर खोल दिया है। पूरा onion tomato ऐसे मैश कर देने हैं। ये है मंदियरो। मैं इसमें ब्लेंडर का यूज़ नहीं कर रही हूँ। हम sindhi हैं, हम sindhi में इसे बोलते हैं मंदियरो। ये मंदियरो से इसे पूरा मैश कर देना है। इसमें डाल दिया मैंने दो ग्लास पानी। आप इसमें कोई भी सब्ज़ी डाल सकते हैं, जैसे मैक्रोनी डाल सकते हैं, मशरूम डाल सकते हैं। Gravy ऐसे ही बनती है।
अब इसमें डाल देनी है ये फ्राइड besan की tikki. अब प्रेशर कुकर को ढक्कन लगा देना है और दो विसल्स आने तक हाई फ्लेम पर रखना है। आप देख सकते हैं tikki पूरी तरह से सॉफ्ट हो गई है। ये है besan की tikki की भाजी।
ये खाने में बहुत ही टेस्टी होती है। हम sindhi हैं, हमारी तो ये बहुत ही फेवरेट है।